और बंगलादेश में तख्ता पलट के बाद ज्वारी हिंसा का सबसे ज्यादा असर हिंदू अलपसंख्यकों पर पड़ रहा है बंगलादेश से आ रहा है रिपोर्ट्स के मताबिक हिंदू बहोल एलाकों से लगतार हत्या आगजनी और लूट पार्ट की खबरे आ रही है इंसा के बेच हिंदू मंदिरों को भी निशाना बनाया जा रहा है बंगलादेश में तख्ता पलट के बाद जारी हिंसा का सबसे ज्यादा असर हिंदू अलपसंख्यकों पर हु रहा है पूरे बंगलादेश से हिंदू पर हमले और उनकी संपत्यों में आगजनी की खबरे आ रही है हिंदू के घरों और मंदिरों को चुन-चुन कर उनकी पर हमला किया जा रहा है पिछल दिये जावाश्व माई उल्टो दिख्थे के शे आमर बाशार मुध्धे ठूके आमर बाभा एक जुन ब्याफ्षय करे शेयतार ब्याफ्षय पोदिश्टान आमर भाई एक जुन डाक्तार छोटोका कर छेले ता चेम्बारों आमादेर बाशार मुध्धे एई चेम्बारेर मुध्धे धुके आमादेर पुड़ा भाईगा चुईरा किचु राखे डाई आई आमार काका के खुशते शीलो आमा आमार मा बाईडे छिला आमा छोटो निरुपाय होए दाराए देख्ते रहे घरे फ्यान बोलेन, खाबान जलेर जोग बोलेन, एक टा एक टा ग्लास बोलेन, कि चुणाखे नाई पीता यह भाईगा या लाई से बाबा जते टुकू पार से छवितू आचे भाबारे मार से बाबार गाया हाथ दिशे अब छोटो कायका तो पलाई आएसे अब छोटो कायके ओना कुछती से बादे आमना कततान निरूबाय आज किरे इस हात्रो देर कारोने आमना एकर की देश चेरे निजे जोएगा जोमी वर्ड हिंदू फेडरेशन के बागलादेश चेप्टर की रिपोर्ट की बुताविक बागलादेश के उन्ताले जिलो में हिंदूओं को बनाया गया निशाना भरों से लेकर मंदिरों तक में तोड़ फोड आज़नी और लूट हिंदू नेताओं की हत्या की गई है और उनके घणों को जलाया गया है राजनीत इसे जुड़े हिंदू नेताओं को खासतोर पर निशाना बनाय जा रहा है हिंदू महिलाओं को अगवा करने की भी खबरें सामने आ रही है बंगलादेश में मौझूद हिंदू के हालात पर भारत में भी चिंता जाहिर की जा रही है धर्म गुरूओं के साथ साथ विश्व हिंदू परिशत और आरसेश जैसी सस्थाएं भी बंगलादेश में हिंदू पर हो रहे अत्याचार का विरोध कर रही है साथ ही सरकार से मांग भी कर रही हैं कि बांगलादेश में हिंदों की सुरक्षा का प्रबंध किया जाए और उनके योगक्षेम का भी निरंतर ज्यान रखा जाना चाहिए बंगलादेश में सबसे ज्यादा अलपसंक्यक हिंदू ही हैं ऐसे में उनके सुरक्षा अब एक बड़ा मुद्दा बनती जा रही है बंगलादेश ब्यूरो आफ स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक देश भर में सबसे ज्यादा 7.95% अलपसंक्यक हिंदू ही हैं इसके बाद बौध और इसाई आते हैं तक्ता पलट के बीच जारी हिंसा के बीच बंगलादेश में रहने वाले भारतिये अब सदेश लोटने लगे हैं शेख हसीना के देश छोड़ने के बाद बंगलादेश में हिंदू के साथ हो रही हिंसा का असर इनके चेहरे पर साफ पढ़ा जा सकता है बांगलादेश में तख्ता पलट की साजिश में ISI का नाम भी सामने आ रहा है ऐसे में माना जा सकता है कि बांगलादेश में हिंदूओं पर हो रहे हमले सुनियोजित और एक सोची समझी साजिश का हिस्सा हो सकता है बांगलादेश में अब अंतरिम सरकार का गठन होनी जा रहा है ऐसे में हिंदों की सुरक्षा एक ऐसा मुद्धा है जिसका असर आने वाले समय में भारत बांगलादेश के संबंदों पर भी दिखाई देगा और बंगलादेश की कई जिलों से इस वक्त डराने वाली तस्वीर आ रखी है क्योंकि भीड लगतार हिंदूओं और उनकी धार्मिक आसा से जुड़ी चीजों को टार्गिट कर रही है आलम तो यह हो चुका है कि वैश्विक मंच पर इस बरबरता के खलाफ आवाज उठने लग गई है पांगलादेश में हिंदूओं से बरबरता लोक गायक राहुल आनंद के घर तोड़ फोर दंगाईयों ने घर को किया आग के हवाले सोचिए एक लोक गायक से किसी की क्या दुश्पनी हो सकती है सोचिए एक लोक गायक पर किस बात का घुटसा निकाला जा सकता है लेकिन राहुल आनंद को पांगलादेश में अल्पसंख्यक यानि हिंदू होने के कीमत चुकानी पड़ रही है धाका में मौजूद उसके घर में घुजे दंगाईयों ने पहले तोड़ फोड़ की और फिर घर को आग के हवाले कर दिया लेकिन बांगलादेश में घट रहता भरी कहानी खोटा सा हिस्थ देश में कुछ 64 जिले हैं 21 जिलों में अवातालियों के निशाने पर हैं जुन जुन कर उनके घरों को टार्गेट किया जा रहा है बहु बेटियों की इज़त के साथ खिलवार किया जा रहा है और ये सब कुछ हुआ है शेक हसीना सरकार के तक्ता पलट के बाद यही वज़य है कि बांगलादेश में हिंदों के साथ हो रही बेरहमी पर आवाज उठने लगी है जो हमारे अलपसंख्यक हिंदु भाई हैं उनकी मा बहन बेटियों की इज़त आवरू पर बात ना आ जाए इसके लिए भारत को चोकन्ना रहना पड़ेगा और पूरी ताकत के साथ अपने अलपसंख्यक हिंदु भाईों के साथ पूरी देश को खड़ा होना पड़ेगा वहां के हिंदु भाई बहन परिशान है मंद्रों में तोड़ फोड की जा रही है बहुत उपद्रों मचे हुए है भारत सरकार से हमारी प्राथना है कि अब बहुत ही जल्दी भारत को अपना विसाल दिल दिखाते हुए बांगला देश में रहने बाले हिंदुओं के जिन्हें टीवी पर दिखाया भी नहीं जा सकता जानकारी के मताबिक राजधानी धाका में कई मंदिरों को धस्त क्या जा चुका है साल भर हजारों लोगों का पेट भरने वाले इसकॉन टेंपल को भी दंगाईयों ने नहीं छोड़ा है हम सरकार से निवेधन कर रहे हैं कि एक सुनिश्चीत करें कि वहां के हिंदु सुरक्षीत रहे हैं और हमको विश्वास है कि सरकार कज कदम उठाए हम यहीं अपील करना चाहेंगे आन्ने देशों की सरकारों से कि भारत सरकार से और अन्ने देशों की सरकारों से कि यह जो बंगलादेश में जो तांडो चल रहा है उसके लिए बहुत ही कदम उठाने की आवश्यकता अभी है क्योंकि वहाँ पर लगभग 1.3 करोड हिंदू रहते हैं और वो लो काफी आतंकित हैं हिंदूओं के लिए बंगलादेश इसकदर असुरक्षित हो चुका है कि वहाँ से उन्हें निकालने के खवायद शुरू की गई है सुनिए बंगलादेश से भारत आये एक ट्रक डैवर ने वहाँ क्या देखा उधर बंगलादेश में हिंदूओं पर हो रहे अत्याचार को लेकर सदकुरू जगी वासुदेव ने भी अप्रत्य जाहिर की है उन्होंने अपने एक्स हेंडल पर लिखा ये बंगलादेश का अंतरिक मामला नहीं है हमें अपने पडोसी देश में अल्प संख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी चाहिए उनकी रक्षा करना हमारी जिम्मेदारी है सच यही है कि बंगलादेश में हालात बेकाबू है और इन बेकावू हालात का सामना अलप संख्यक समुदाय को करना पड़ रहा है और बंगलादेश में अलप संख्यकों पर हमले लगतार जारी हैं बंगलादेश के 49 जिलों में हिंदूओं को निशारा बनाया गया है घरों से लेकर मंदिरों में तोड़ फोर की गई है खबर ये है कि कई हिंदू नेताओं के हत्या की गई है और हिंदू के घरों को जलाया गया है हिंदू महिलाओं को भी अगवा किया गया है राजनीते से जुड़े हिंदू नेताओं को निशाना बनाया जा रहा है और वो लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं वर्ल्ड हिंदू फेडरेशन के मताबिक बंगलादेश में रहने वाले ठाई करोड हिंदू असुरक्षित हैं और हिंदू पर हमला बढ़ता ही जा रहा है तेज होता जा रहा है बंगलादेश में हिंदू विरोधी जमात कटरपन्ती चहरा आंदोलन सिर्फ मोहरा हसीना के जाते ही गूनी खेल शुरू बंगलादेश में शेक हसीना के इस्तीफे के बाद थी माहौल ठंडा नहीं हो रहा है ही लूट कर भाग रहा है कानून विवस्था धरशाई है डरावन संक्यकों को टार्गेट करके निशाना बनाये जा रहा है शेक हसीना के तक्ता पलट के बाद जिसका डर था बीते 24 घंटे में वही हो रहा है हम लोगों का घर करोबर सब आग से जला दिया गया है बहुत प्रब्लम है बाई है हिंदु बाई वो दो बाई जो है उनलों के घर में जाके मंदिन में जाके आग ला आ रहे है और ये हम नहीं कह रहे हैं बांगलादेश के अकबार चीक चीक कर कह रहे हैं बांगलादेश के सबसे बड़े अकबारों में से एक तडेली स्टार ने हिंदुओं के हालात का जिक्र करते हुए अपने अकबार में लिखा है हिंदूओं के घर और दुकानों पर 27 जिलों में हमला हुआ वहीं न्यू एज के मुदाबिक हिंदूओं के घर व्यापारिक संस्थान और मंदिनों पर ताबड तोड हमले हो रहे हैं ये सुर्खिया बांगलादेश के अखबारों की हैं लेकिन जो तस्वीरें बांगलादेश से सामने आ रही हैं वो इन सुर्खियों की तामील करती हैं नोती हुई इस मासूम के घर पर कटर पंथियों ने हमला कर दिया इन्हें ये भी नहीं मानूम की इनकी खता क्या है मिझिलनीया जावा स्वमय उल्टो दिके एल से अमार बाशार मुध्ध्यhuhu ध मोध्य फूक flips इसां ने कोरें शेतार ब्याफ्य मोध मोधिला पोदईश्टान आमार भाई य्ख His ä演理 कandies ताँ चेमबारो आमादेर बाशार मुद्धे हैं ए छेमबारें घुके आमादेर भाईयागा कि घुहे राके आमार काका खुछतेलो आमार भाई के खुछते छी नाराजगी शेख हसीना से, परेशानी आरक्षन से, गुस्सा, सिस्टम के खिलाज, फिर शिकार हिंदू अलपसंख्यक क्यों? शेख हसीना के तक्ता पलट के बाद से, राजधानी धाका में स्थित, भारतिय सांसकृतिक केंडर में तोड़ फोड की गई, दो हिंदू पार्षदों की हत्या की खबर है, काजल रॉय के अलावा, रंगपूर जिले में अवामी लीक के हराधन रॉय की गोली मार कर हत्या कर खबरों के मुताबिक हराधन रॉय को पीट-पीट कर उन्दी गई, दिस्कौर गया, बांगलादेश के 27 जिलों में हिंदूओं पर हमले हुए, हिंदूओं की दुकानों में तोड़ फोड और लूट पाट की गई, एक ही जिले में 12 हिंदूओं के घर जलाई गए, के हवाले कर दिया, जब देश का प्रधान मंत्री को अपने आवास को छोड़ कर भागना पड़ा, हमारे एक मंदिर में भी बम फेका गया, वहां के डेटीज हैं, वो छतिग्रस्त हुए, ऐसा नहीं है कि बांगलादेश में हिंदूओं के खिलाब माहौल कोई नया है, जि 7.9 प्रतिशत रह गई, ये आखड़े कहते हैं कि बांगलादेश में भी हिंदूओं के लिए सब कुछ अच्छा नहीं था, लेकिन शेख हसीना की सरकार में सरकारी स्थर पर हिंदूओं को थोड़ी बहुत रहात मिलती रहा है, बांगलादेश में तख्ता पलाट, साजिश को को अपनी जान गवानी पड़ी, शेख हसीना को लेकिन आगे का रास्ता अटका हुआ है या फिर अटका दिया गया है, उसे वो है जमात इस्लामी, पंथी संगठन, जमात इस्लामी ने ही बांगलादेश में चल रहे प्रदर्शन को इंसा के मुहानी तक पहुँचाया, पांच हजाद से एक लाख तक पहुँच गई, यही नहीं, अपनी चात्र इकाई का इस्लामी ने आए चात्रों पर नज़र रखी, पिछले दस साल में अपनी चात्र इकाई की तविंग का ऐसा कैटर तयार किया, कि सीधे तोर पर सरकार के खिलाफ ख़ड़ा, माना जाता है कि पांगलादेश को हिंसा की आग में चोगने में जमाते इकाई प्र ऐसार इकाई तो ही नहीं लिगा, पांगलादेश में हिंस वो ना सिर्फ भारत विरोधी प्रदर्शन में शामिल रहा, बलकि शेख हसीना के खिलाफे परदर्शिन से बला रहा जमात और वहा के विपक्षी पार्टी बांग्रादेशी नेशनल पार्टी को हुआ